आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Rajouri में दोस्तों आपको पता ही है कि ऑपरेशन चल रहा है। टिप मिली थी यहाँ पे, यहाँ पे जो फॉरेस्ट एरिया है कि यहाँ पे एक मिलिटेंट छुपा हुआ है। बुढ़ाल जो फॉरेस्ट एरिया है, फॉरेस्टेड एरिया, इससे पहले आपको याद होगा कोकरनाग एरिया में भी ऐसे ही कुछ एम्बुश हुआ था। अब यहाँ पे दोस्तों हमारे जो पांच जवान हैं वो वीर गति को प्राप्त हुए हैं। बहुत ही ज्यादा दुखद खबर है ये। और ये जो टिप मिल रही है कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या प्रॉब्लम है, बात करेंगे इस खबर की। लेकिन उससे पहले दोस्तों जो हमारा लिमिटलेस लीडरशिप का course है, एक दिसंबर से क्लासेस शुरू होंगी। कल हम फाइनल जो स्पेशल डिस्काउंट है उसको बंद कर देंगे। अभी सिर्फ तीन सौ रुपए का course है, बीस से ऊपर लेक्चर्स हैं ये, एक एक लेक्चर चालीस से पैंतालीस मिनट का, course को अवेल करें, ठीक है। तो यहां पे बात हो रही है Pakistan के हाथ की। देखिए आपको पता ही है, अच्छा इस हमले की जो जिम्मेदारी है जैश ए मोहम्मद का एक branch PAF, P A F F, anti fascist forces, उसने इसकी पूरी जिम्मेदारी ली है, ठीक है। तो अब ये बता रहे हैं कि यहां पे आतंकियों ने एम्बुश किया और ये एक नई स्ट्रैटेजी जो है वो आतंकवादियों की बन गई है। मैं बताना चाहता हूं कि इस साल छियालीस के करीब हमारे जो जवान है वो वीर गति को प्राप्त हुए। बहुत सारे आतंकी भी मारे गए हैं, ढेरों आतंकी। खुशी की बात यह है कि जो लोकल रिक्रूटमेंट है वो बंद हो गए हैं। जैसे पहले लोकल्स को काफी रिक्रूट किया जाता था, बंद हो गए हैं वो, अब इतने नहीं हो रहे हैं, बाहर से ही आतंकियों को भेजा जा रहा है। लेकिन चिंता की बात यह है कि दोस्तों जम्मू रीजन में, देखिए जम्मू में कभी भी मिलिटेंसी रही नहीं है, ठीक है। ये पूरा कश्मीर का आप मैप देख रहे हो, यहां पे मिलिटेंसी कभी रही नहीं है। और यहां पे हमको ये नया सेंटर बन गया, स्पेशली ये जो बेल्ट देख रहे हो ना आप, ये Rajouri, रियासी और पूंछ, ये वाली जो बेल्ट है ये इस समय एपी सेंटर है, समझ रहे हो, नई मिलिटेंसी का ये एपी सेंटर है। अब ये आपका श्रीनगर है, ठीक है, ये श्रीनगर है, ये गंदरबाल, यहीं पे ही पहलगांव है, बहुत ही खूबसूरत। भाई देखो आप क्या है, जम्मू से ही आप जाओगे, जम्मू से आप पकड़ोगे श्रीनगर के लिए क्या टैक्सी, अगर आपको कश्मीर जाना है, बहुत ही खूबसूरत है भाई। मैं तो अभी होके आया था, मुझे कश्मीर से खूबसूरत कुछ मिला ही नहीं है। ये Pakistan ऑक्यूपाइड रीजन है, ये मुजफ्फराबाद है जहां पे आतंकियों की ट्रेनिंग होती है। अब देखिए वैसे तो आपको बता दूं कि साउथ कश्मीर ये एलओसी के काफी ज्यादा पास है, तो अब जब ये एलओसी के बहुत ज्यादा पास है तो क्या है कि यहां एलओसी के पास होने से फायदा यह है कि आतंकियों के यहां पे ट्रेन करो और फटाक से यहां पे पहुंचा दो। तो आमतौर पे जो एलओसी के बहुत ज्यादा पास एरिया है वहां पे आतंकवादियों की ट्रेनिंग होती है और Pakistan की जो आर्मी है उनके लिए भी बहुत अच्छा रहता है, जो उनका आपकी फोर्सेस है कि भाई आतंकियों को ट्रेन करके यहां पे पहुंचा दो। लेकिन अब ये वाली जो बेल्ट है ना, ये आपके ये Rajouri और रियासी और पूंछ, ये वाली जो बेल्ट है यहां पे हमको आतंकवाद देखने को मिल रहा है। अब इसमें दिक्कत क्या है कि टिप गलत दी जा रही है। पिछले कुछ एम्बुश की बात करें, ये पहाड़ी एरिया है, अब यहाँ पे टिप मिली थी कि जो आतंकी है उनको यहाँ पे थोड़ा बहुत लोकल्स का सपोर्ट है, यहाँ पे खाना दिया जा रहा है। तो यहाँ पे टिप मिली, जो हमारी फोर्सेस है वो पहुँची। अब इनकी स्ट्रैटेजी ये रहती है कि जानबूझ के शायद गलत टिप दो और डीप जंगलों में ले जाओ, स्ट्रैटेजिक पॉइंट पे ये रहते हैं और वहाँ से फिर एम्बुश, और एकदम से यहाँ पे फायर आया है और आर्मी जो है फिर वो उनको नुकसान पहुँचा। अब देखिए ये छटपटाहट है, आपको पता ही है कि इस समय Pakistan में ढूंढ ढूंढ के आतंकवादियों को मारा जा रहा है, है ना। Pakistan में आतंकियों को खत्म किया जा रहा है। शाहिद लतीफ से लेकर बहुत सारे आतंकी जो है, दस आतंकियों को तो मारा गया है, जिसमें जैश ए मोहम्मद, लश्कर तैयबा, बड़े-बड़े आतंकवादी जो है वो शामिल हैं, समझ रहे हो। और ये सब हैंडलर्स, मेन हैंडलर्स थे, यही जो आतंकवादी है उनको हैंडल करते थे। ये देखिए हाफिज सईद तो, हाफिज सईद भी निपट ही जाता 2015 में, 2019 में मसूद अजहर पे इतना भयानक हमला हुआ, अब आप उसकी कोई तकरीरें नहीं देखेंगे। मस्जिद दार हमला हुआ, पता नहीं जिंदा है कि मर गया, लेकिन उसकी तकरीरें बंद हो गई हैं। तो ये सब रेडार पे तो हैं और मारे जाएँगे। अब खैर ये नहीं पता कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस या हमारी जो खुफिया एजेंसी है या, या वहीं पे ही आईएसआई ने उनको मरवा दिया, we don't know. लेकिन एक चीज तो है कि आतंकवादी मारे जा रहे हैं। कल आपने देखा कि पन्नू, गुरपतवंत सिंह पन्नू, वो भी निपट ही गया था। अमेरिका ने, मतलब फाइनेंशियल टाइम्स ने रिपोर्ट छापी है कि उसको भी मार ही दिया था। अब ये बोल रहे हैं कि भारत को चेतावनी दी है। मुझे समझ में नहीं आता कि आतंकवादी को बचाते क्यों हैं, ये चीज है। तो अब यहाँ पे Pakistan जो है इसकी छटपटाहट है। आपने देखा कि जम्मू में, जम्मू में जो है वो सिविलियंस को मारा गया, सात से आठ डेथ्स हुई अगर हम सिविलियंस की बात करें, जिसमें कोई बैंक में काम करता, कोई टीचर था। तो ये एक तरीके से सनसनी फैलाने के लिए है। लेकिन एक तरीके से जो दिलबाग सिंह है वो ये भी बोलते हैं, ठीक है, वहां के डीजीपी, कि ये थोड़ा डर, डराने वाला भी है, क्योंकि पहले एक हमको चेन मिलती थी, समझ रहे हो, कि मतलब कि हमको पता रहता था कि कहां से कौन गया है तो हम पकड़ लेते थे। लेकिन आज चेन नहीं है। आज जो दो लोग मिल रहे हैं उनको एक दूसरे का नाम भी नहीं पता, शक्ल क्या, वो खाली उनको बस एड्रेस मिलता है, वो वहाँ पे दे आते हैं। तो एक तरीके से कोई चेन स्टैब्लिश नहीं हो पा रही है, जिसकी वजह से ये चीजें हो रही है। हालाँकि अब इन चीजों में बहुत ज्यादा कमी आई है। लास्ट ईयर मई जून में हुआ था, उसके बाद ये नहीं हुआ है, क्योंकि यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस लगातार काम कर रही हैं, तगड़े से काम कर रही हैं, आप समझ रहे हो। तो ये चीज है, बट फिर भी घटनाएँ तो हो रही हैं और ये हमारे लिए दुखद है।
अभी आपको पता है जब कोकरनाग में हुआ था तब भी एक कमांडेंट और एक मेजर वीर गति को प्राप्त हुए, तो बहुत ही दुखद घटना थी। बट मुझे लगता है कि सबको मारेंगे। इंडियन आर्मी जो है they are very much efficient. अच्छा, भारत सरकार जो है वो लगातार डिप्लोमेटिक लेवल पे कश्मीर के लिए काम कर रही है, चाहे वो जी ट्वेंटी हो, चाहे इन्वेस्टमेंट हो, सऊदी अरब, यूएई, ये सब इन्वेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे। और जैसा कि हमने बताया कि अब बात पीओके पे होगी तो अमित शाह भी बोल चुके हैं कि Pakistan जब देश का होम मिनिस्टर, देश के डिफेंस मिनिस्टर अगर इतनी बड़ी बात बोलते हैं तो उसका एक मीनिंग होता है। और Pakistan को भी पता है कि अब हमारे हाथ से पीओके भी जाएगा बहुत जल्द, ठीक है। तो ये सब एक तरीके से छटपटाहट है। क्या होगा आगे? डेफिनेटली जो हमारी आर्मी है, जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस है, वो उनसे डील करेंगी, वो इनको खत्म करेंगी, मारेंगी, लोकल्स के सपोर्ट के साथ वो हमला करेंगी। बट फिर भी जो हमले हो रहे हैं उसमें तो Pakistan का पूरी बैकिंग है, वो कुछ भी करे लेकिन एकदम फुल ऑन तरीके से। आपको बता दूं, जो Pakistan में जो लोगों, जो आतंकवादी मारे गए हैं वो मिलिट्री कॉलोनीज में रह रहे थे, उनको सारी सुविधाएं दी गई थी आईएसआई द्वारा, समझ रहे हो। मिलिट्री कॉलोनी सबसे जो पूरे शहर का सबसे पॉश एरिया होता है, वहां पर इनको प्रॉपर मकान दिए गए थे। हाफिज सईद ने इतने हमले किए, लश्कर तैयबा ने 2005, मतलब नदीमर्ग मसाकर, डोडा मसाकर, ये सब लश्कर तैयबा ने किया, जहां 35 हिंदू को मार दिया, 24 हिंदुओं को मार दिया। जो मुंबई में ट्रेन ब्लास्ट हुआ था, फिर 26/11, वो आराम से वहां पे घूमता है। इसराइल ने लश्कर तैयबा को आतंकी संगठन घोषित किया है, यूनाइटेड नेशंस और अमेरिका ने भी घोषित किया है। तब जाके Pakistan के ऊपर प्रेशर आया और बोला कि हम इसको बैन कर देंगे, बट फिर भी वो आराम से घूम रहे हैं। और फिर हम कहते हैं कि आप क्रिकेट मैच क्यों नहीं खेलते? तो गौतम गंभीर की बात से मैं बिल्कुल सहमत हूं कि भाई बायलैटरल सीरीज हम नहीं खेलेंगे। क्यों खेलें? कोई भी मैच हमारे जवानों से, उनकी जान से ज्यादा बढ़ के नहीं है जो बॉर्डर्स पे हमारी रक्षा कर रहे हैं। तो पहले Pakistan इन चीजों पे कंट्रोल।